Hello my dear students, how are you? I hope you all are very well. Yes बेटा जी, आज हम पढ़ेंगे फॉर class 6। हम चैप्टर कर रहे थे electricity एंड इलेक्ट्रिक सर्किट। इसमें इस वीडियो, इस चैप्टर से रिगार्डिंग टू पार्ट्स यानी कि टू वीडियोस आपके लिए पहले ही अपलोड कर चुके हैं। कुछ छोटे-छोटे से टॉपिक्स अपने रहते थे जिनको आज हम अपना कवर करेंगे और अपना चैप्टर यहाँ पे हो जाएगा कंप्लीट। ठीक है, तो इससे पहले जो बेटा हमने वीडियो आपके लिए अपलोड की थी, I hope आपने देख ली होंगी। देखिए उसमें हमने electricity किया था, electricity क्या होता है, circuits क्या होते हैं, electricity क्या होती है, फॉर्म ऑफ एनर्जी, एनर्जी की एक फॉर्म होती है। ठीक है, वायर्स की हेल्प से क्या होती है, वो ट्रेवल करती है। उसका एक कंप्लीट क्लोज पाथ होता है जिसके अंदर से electricity फ्लो करेगी, उसे क्या बोलते हैं, सर्किट बोलते हैं। ठीक है, ओपन सर्किट कौन सा होगा, अगर आपकी वायर प्रॉपर कनेक्टेड है, आपका वहाँ पे आपने सेल या बैटरी आप यूज़ कर रहे हो जिसके अंदर से करंट फ्लो हो रहा है, तो उसी से क्या बनता है, बैटरी आपने यूज़ की, कनेक्टिंग वायर बल्ब के साथ आपने उसको अटैच किया, प्रॉपर ज्वाइन किया, तो वो हमारा एक सर्किट बन गया। तो इलेक्ट्रिक सर्किट हम कर चुके थे, सेल स्ट्रक्चर हमने कर लिया था, बल्ब का स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे वर्किंग होती है, ये सभी चीज़ें हम वहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, जिन्होंने नहीं देखा है तो आप एक बार उन दोनों पार्ट्स को भी देख लीजिए। यहाँ पे आज अपना जो टॉपिक हम करने वाले हैं that is electric cell. Means what is inside an electric cell, कि जो अपना एक electric cell होता है जिसको हम ड्राई सेल भी बोल देते हैं, वो सेल जो आप अपने रिमोट में, अपने टॉयज में आप यूज करते हो, उस सेल के अंदर होता क्या है। ठीक है, तो ये हम उसका स्ट्रक्चर आज देख लेते हैं कि उसके अंदर क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से वहाँ से हमें electricity मिल रही है। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो हमारा सेल होता है उसके अंदर केमिकल फील्ड होते हैं, और वो जो केमिकल होते हैं उन्हीं की वजह से क्या होता है, केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। देखिए कुछ ज़्यादा यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं करेंगे क्योंकि class 6 के हिसाब से हम कर रहे हैं ना, तो उतने ही लेवल के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे आज जान लेते हैं। देखिए बेटा, कोई भी जो आपका electric cell, सबसे पहले तो उसमें बाहर आपने देखा होगा एक प्लास्टिक की कवरिंग होती है जो अलग-अलग कलर की, ब्लू कलर में, रेड कलर में, किसी भी कलर में इस तरीके से आपको मिलती है, जिसके ऊपर क्या होता है, जो भी देखिए कंपनी, जो भी, जो भी ब्रांड है उसने अपना वहाँ पे लेबल किया हुआ होता है, ड्यूरासेल है, निप्पो सेल है, एवरेडी है, जो भी इस तरीके से। अब अगर उसको हटा दिया जाता है तो इंटरनल जो उसका एक स्ट्रक्चर निकलता है ना, वो क्या होता है, वो एक कैन बना हुआ होता है। किसका, जिंक का बना हुआ एक कैन होता है। सबसे ऊपर आपने देखा है ना कि हमारा जो सेल होता है इस तरीके से, एक तरफ तो उसमें ये बटन जैसा स्ट्रक्चर होता है, दूसरी तरफ क्या होता है, एक प्लेन प्लेट होती है। ये वाला जो होता है, ये ऊपर वाला मैंने अभी आपको मैं दिखा रही हूँ, जिसको बोलते हैं पॉजिटिव टर्मिनल, और जो नीचे वाला होता है वो नेगेटिव। आज है ना सेल पे आप अच्छे से देख लेना, एक तरफ पॉजिटिव बना हुआ है, पॉजिटिव कहाँ लिखा हुआ होगा, जहाँ पे ये बटन शेप जो स्ट्रक्चर बाहर की तरफ है, और नेगेटिव होगा दूसरा जो प्लेन साइड है उधर।
तो बाहर वाला ये जो कैन, मतलब इसके ऊपर जो कवरिंग थी मैंने हटाई, हटाने के बाद कैन किसका हुआ, जिंक का बना हुआ। ये जो जिंक का कैन होता है इसके अंदर फिर एक और क्या होती है, एक पतला सा एक पोरस पेपर या एक कपड़ा, जैसे बहुत पतला एक पोरस जिसके अंदर छेद होते हैं, ऐसे एक पेपर को लगा दिया जाता है, जिससे कि क्या हो, यहाँ पे हम जो मटेरियल भरने वाले हैं वो और हमारा जिंक कैन दोनों के बीच में एक गैप बन जाए। ठीक है, तो यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं एक पोरस पेपर को। अब बेटा जी देखिए, अब अगर हम यहाँ से ऊपर से ये जो मेटल की कैप होती है उसको हटा दिया जाए, ठीक है, जब हम उस मेटल कैप को हटाएँगे तो बीच में सेंटर में बिल्कुल बीचों बीच क्या होती है, एक रोड बनी हुई होती है। किस चीज की होगी वो रोड? वो होती है आपकी ग्रेफाइट रोड। ठीक है, ग्रेफाइट की रोड यूज की जाती है और ये जो ग्रेफाइट रोड है वही यहाँ पर पॉजिटिव का काम करती है। ये जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है ना उसको एनोड बोला जाता है और दूसरा क्या हो जाएगा आपका, कैथोड हो जाएगा। अब देखिए बेटा, अब हम उस कैप को हटाएँगे, कैप को हटाने के बाद यहाँ पर सील लगी हुई होती है, एक मटेरियल यहाँ पे भर दिया जाता है। सील का काम क्या होता है, हमारे कोई भी जो भी आप कंटेनर यूज कर रहे हो उसको एयर टाइट बनाने के लिए, यानी कि इंटरनल जो मटेरियल भरा हुआ है उसको बाहर से कोई भी मॉइस्चर ना मिले, क्योंकि मॉइस्चर मिलेगी तो उससे क्या होगा बेटा, हमारे केमिकल उसके साथ रिएक्शन करेगा और ख़राब हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए फिर क्या होता है, देखो जिंक का कंटेनर अंदर क्या कर दिया, जैसे देखो जिंक का कंटेनर ऊपर से झांकेंगे तो ऐसे नजर आएगा ना। अब उसके अंदर यहाँ पर पतला सा चारों तरफ एक पोरस पेपर को अंदर लपेट दिया, अच्छे से रख दिया। अब उसके बीच में सेंटर में खड़ा कर दिया किसे, आपके ग्रेफाइट के रोड को अच्छे से वहां पे स्ट्रेट उसको, अ, खड़ा कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पे इसके चारों तरफ इसमें इधर यहाँ फिल किया जाएगा क्या, mixture of manganese oxide with carbon. Carbon और मैंगनीज ऑक्साइड का एक मिक्सचर बनाते हैं और उसको यहाँ पे फिल कर देते हैं। ठीक है, फिर जो बाहर वाला ये वाला जो पार्ट आपका बचेगा इसमें पेस्ट बनाया किन चीज़ों का, paste of ammonium chloride and zinc chloride, इन दोनों को पेस्ट बना करके अच्छे से और यहाँ पे इसमें फिल कर देते हैं। ठीक है, तो आपको आज पता चल गया ना कि हमारा जो सेल होता है उसके अंदर क्या होता है, जिंक का कंटेनर, कंटेनर के बीचों बीच खड़ी हो गई है आपके क्या, यहाँ पे ग्रेफाइट की रोड ऊपर लगा दी है, उसमें एक सील, यानी कि जब हमने यहाँ पे ये, अ, पेस्ट फिल किया तो इसी के ऊपर यहाँ पे, अ, एक स-, अ, मटेरियल यहाँ पे लगा देते हैं जो क्या करेगा, उसको प्रॉपर मॉइस्चर प्रूफ करके रखेगा कि आउटसाइड से कोई भी मॉइस्चर उसके अंदर ना आ पाए और सेकेंड थिंग इंटरनल मटेरियल बाहर ना निकले।
ठीक है, तो दोनों ही काम होंगे, बाहर से मॉइस्चर नहीं आएगी और दूसरा क्या हो जाएगा, इंटरनल ये जो यहाँ पे केमिकल्स ये यूज़ किए गए हैं, यानी कि पेस्ट डाला गया है अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का। दूसरा यहाँ पे हमने यूज़ किया मिक्सचर मैग्नीज ऑक्साइड और कार्बन का, कि ये सभी बाहर स्पिल आउट ना करे, इस वजह से इसको प्रॉपर सील कर दिया जाता है। ऊपर ये जो कैप होती है ना, ये बनी हुई होती है ब्रास की, ब्रास कैप होती है, ठीक है। तो ये है हमारे electric cell का स्ट्रक्चर। अब धीरे धीरे बेटा ये जब केमिकल्स एक दूसरे के साथ मिक्स होते रहेंगे, केमिकल रिएक्शन होगी, केमिकल चेंज होगा, और जब केमिकल चेंज होगा तो यहाँ पर फिर क्या होगा बेटा, यहाँ पर हमारी जो केमिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में यानी कि electricity में कन्वर्ट हो जाएगी। और उसी electricity को फिर हम अपने जो भी आप अप्लायंस यूज़ कर रहे हो, आपने कोई सिंपल सा सर्किट बनाया है, किसी बल्ब को अटैच कर दिया है, लाइक इसके साथ यहाँ पे वायर से इसको कनेक्ट किया जाए, बीच में आपने लगा दिया है बल्ब, तो वो जो बल्ब है वो ग्लो करने लग जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ का याद रहे, जब भी हम सेल यूज़ कर रहे हैं, सेल यूज़ नहीं कर रहे हैं, जब सेल यूज़ में नहीं है तो उसको नॉर्मल आपको कभी भी ऐसा नहीं करना कि आपने एक वायर यहाँ पे लगाई, दूसरी वायर और उसी वायर के सेकेंड एंड को यहाँ पे। अगर आप उसको इस तरीके से ज्वाइन करके रखोगे तो इससे क्या है, हमारा सेल खराब हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले किसने इन्वेंट किया था ड्राई सेल को, तो आज मेरा क्वेश्चन आपसे यही है, आप कमेंट में मुझे आंसर करके बताएंगे who invented dry cell, ठीक है, जिससे कि मुझे पता तो चले कि भाई जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं वो सीख रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो टेस्ट तो आपका इस तरीके से होना चाहिए ना। तो आज के लिए जो आपका क्वेश्चन है who invented dry cell, और ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने आपको नहीं बताया है, ठीक है बेटा। तो ये तो हो गया यहाँ पे हमारे सेल का स्ट्रक्चर। सेकेंड टॉपिक जो हमारे यहाँ पर रहता है that is torch. बहुत सिंपल सा डिवाइस है, ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने देखा होगा। होता क्या है, बाहर एक प्लास्टिक की कवरिंग होती है, यहाँ पर अंदर एक रिफ्लेक्टर लगा हुआ होता है, देखा होगा ना, अंदर एक शाइनी, एक सरफेस लगा हुआ होता है, शाइनी एक शीट लगी हुई होती है। यहाँ पे होता है बल्ब, यहाँ होती है ट्रांसपेरेंट ग्लास की शीट। अंदर फिर हम सेल को अरेंज करते हैं। देखो बेटा, सिंगल सेल, प्राइमरी सेल जो आपका ड्राई सेल हम जिसको बोल रहे हैं, हम ऐसे ही जब दो या दो से ज़्यादा सेल को कंबाइन करके यानी कि उनका एक कॉम्बिनेशन बना करके यूज़ करते हैं ना, तो उसे बोलते हैं बैटरी, ठीक है। बैटरी क्या होती है, कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर सेल्स। दो या दो से ज़्यादा सेल का जो कॉम्बिनेशन बन जाता है ना, उसी को हम बैटरी बोलते हैं। अब ये जो बैटरी होती है यानी कि सेल को अब अरेंज किस तरीके से किया जाता है, हमेशा हम सेल को इस तरीके से अरेंज करते हैं। देखो अभी मैंने बताया कि जो मेटल कैप वाला पार्ट है वो पॉजिटिव होता है और दूसरी साइड नेगेटिव। अब इसके साथ जब हमें दूसरे सेल को अटैच करना है, यूज़ करना है, तो क्या करेंगे, यहाँ नेगेटिव और दूसरे वाला जो सेल हम यूज़ करने वाले हैं उसमें इधर पॉजिटिव फिर नेगेटिव। तो इस तरीके से हम इनको, इनका कॉम्बिनेशन बनाते हैं और फिर हम अपने torch में यूज़ करते हैं। अब अगर आप इसे उल्टा कर दोगे ना इस तरीके से कि इधर आपने नेगेटिव और इधर पॉजिटिव कर दिया, तो ये हमारा वर्क नहीं करेगा। तो इसका जो करेक्ट कॉम्बिनेशन होगा वो इसी तरीके से आप इसको रखेंगे, इधर आपका पॉजिटिव और इधर नेगेटिव, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव। तो ये जो कॉम्बिनेशन बन, बनता है सेल का उसे बोलते हैं बैटरी। तो यहाँ हमने बल्ब यूज़ किया। ये जो torch में बल्ब होता है, जैसे मैंने लास्ट टाइम आपको बल्ब, जो बड़े वाला बल्ब मैंने दिखाया भी था और स्ट्रक्चर समझाया भी था, सेम इसका काम वही है, सिर्फ ये छोटा है, ठीक है। सेल यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं, यहाँ पे, यहाँ इसका जो बल्ब होल्डर होता है इसके साथ ये मेटल की स्ट्रिप होती है, इधर ये मेटल का स्प्रिंग बना हुआ होता है जो अटैच होता है इस मेटल स्ट्रिप के साथ, और यहाँ होता है स्विच, ठीक है। आपने कभी ना कभी अपनी torch को ओपन करके भी देखा होगा, जब हम torch को पीछे से ओपन करते हैं ना तो उसका जो कवर, जो ढक्कन निकलता है, उसी में ये मेटल का स्प्रिंग बना हुआ होता है ऐसे, और वो फिर यहाँ पर मेटल स्ट्रिप के साथ कनेक्टेड होता है। तो देखिए बेटा, यहाँ पे ये जो हमारा स्विच है, ये जो दोनों मेटल स्ट्रिप थी, देखो वैसे तो यहाँ पे क्या है, इन दोनों को इसने स्विच ने इसको हमारे सर्किट को, सर्किट बन गया ना यहाँ पे, ये बल्ब हो गए, सेल हो गए, वायर, वायर के बीच में यहाँ पे स्विच, स्विच ने क्या कर दिया, यहाँ से गैप को खत्म कर दिया। अब जैसे ही गैप यहाँ से खत्म, यानी कि सर्किट हो गया कैसा, क्लोज्ड सर्किट। और अब ये जो हमारा क्लोज्ड सर्किट यहाँ पे बन गया है, जिसकी वजह से बल्ब करेगा ग्लो, ठीक है। torch में जो हमारा स्विच होता है मोस्टली स्लाइडिंग स्विच वहां पे होता है, तो स्लाइडिंग स्विच उसको आगे की तरफ स्लाइड करेंगे तो जो बीच में गैप है वो खत्म हो जाएगा। अब अगर उसको बैक साइड में स्लाइड कर दिया जाए, यानी कि अगर आपका जो स्विच है अब आप उसको कर देते हो इधर, तो इसमें देखो बेटा क्या होगा, इधर ये देखिए अब ये गैप बन गया है। अब जैसे ये गैप हो जाएगा, क्या कौन सी पोजीशन है ये, ऑफ पोजीशन। अब ऑफ है, यहाँ पे गैप है, तो उसी की वजह से क्या होगा, अब हमारी जो torch है वो मीन्स जो बल्ब है जो पहले लाइट्स अप कर रहा था, अब वो लाइट्स अप नहीं करेगा, वो ग्लो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि अब हमारा सर्किट यहाँ पे ओपन सर्किट बन गया है, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है हमारे torch का। और यहाँ से torch में आपने अच्छे से देख लिया ना कि स्विच का फंक्शन क्या होता है। देखो बेटा, जो स्विच है वो हमारा एक ऐसा डिवाइस है जो हमें, जो आ, क्या करता है, हमें हेल्प करता है electricity को कब हम, मतलब कब हमें क्या करना है, electricity को ऑन करना है, कब ऑफ करना है, यानी कि कब हम सर्किट में चाहते हैं कि electricity फ्लो करे, कब चाहते हैं कि उसे बंद करेंगे, तो किसकी हेल्प से होगा, स्विच की हेल्प से होगा। और स्विच कैसे फंक्शन करता है ये मैंने भी, ये, ये चीज़ भी मैं आपको पहले लास्ट वीडियो में करवा चुकी हूँ। तो इसी के साथ हमारा जो कंप्लीट चैप्टर है आज होता है कंप्लीट, ठीक है। तो आज मैंने आपको एक होमवर्क में क्वेश्चन दिया है। क्वेश्चन क्या है मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। Who invented electric cell, who invented dry cell, dry cell को किसने इन्वेंट किया था, ठीक है। और ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था और आप मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर टाइप करके सेंड करेंगे, ठीक है। ओके बेटा, आई होप आपको चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा, समझ आ रहा है। अगर आपको चीज़ें आसान लग रही हैं तो लाइक कमेंट करना ना भूलें, और जिन्होंने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और बेटा आप ही जैसे जो आपके फ्रेंड्स हैं ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। देखो मैंने स्टार्टिंग में भी यही आपको कहा था कि हमारा वीडियो बनाने का जो यहाँ पे पर्पज़ है वो यही है, जो बच्चे ऑनलाइन क्लास अटेंड नहीं कर पा रहे हैं किसी भी रीज़न से, सबके अपने अपने पर्सनल रीज़न होते हैं, तो उनकी हेल्प करने के लिए ये वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था, ठीक है। तो आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और आपके जो फ्रेंड्स हैं आप उन तक भी इस वीडियो के ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उनकी भी इससे हेल्प हो, ठीक है। ओके बेटा जी, बुक रीडिंग आप ज़रूर करेंगे। ओके, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। Okay bye.